हेलो दोस्तों इस वीडियो में हम स्मार्ट एलेक्ट्रिक बॉर्ड बनाएंगे जिसे हम इंटरनेट के थुरू पूरे वर्ल्ड में कहीं से भी कंट्रोल कर सकते हैं तो आईए इसे बनाते हैं इसे बनाने के लिए हमें नोडेमसी यू रिले मोड्यूल और कुछ वायर्स की जरुत होगी इसके बाद आपको डिस्क्रिप्शन में देगे लिंक पर चले जाना है तो अब आप इस टेप पर पहुंच जाएंगे यहां आपको तीन फाइल्स मिलेंगी इन में से जो पहली फाइल है वो नोडेमसी के ड्राइवर के लिए है अपने को पहली फाइल डाउनलोड कर लेनी है डाउनलोड हो जाने के बाद इसे रन करना है और इंस्ट्रोल कर लेना है एक बाइंस्ट्रोल हो जाने के बाद सभी टेप्स को क्लोज करना है अपन करना है अगर आपने नोडेमसी के लिए आड़िनो आईडी का सेटप नहीं किया है तो उपर आई बटन पर उसका लिंक आ रहा है उस वीडियो को देख लें इसके बाद जो जो सेकिंड फाइल थी उसे उपन करना है यहां दिये गए कोड को कोपी करना है अपनूंगी तर में अधफ दrasiosa करें लिए नहीर की रचीच करा यहां पर आपको तीन जी जकले पड़ेंगे नेटवर्क नेम में में आपको हाफ परण के गसे अऽ कि अशत आँडी और पास्वर्ड है वहां पर आपको आपके वर्सपोर्ट सा पास्वर्ड लगाना है अधन्टिक ऐसे टोकन की जए लिए आपको प्रेश्टोर जे बिलिंक एप राउन करना है इसे ओपन करना है यहां पर निए प्रेश्ट क्लिक करना है प्रजेक्ट में में होम ओटमेशन देरा हूं आप तुछ की दे सकते हैं बॉर्ड में आपको नोर एंजिए को सेलेक्ट करना है प्रेश्ट करना है यहां से ओट्सेंटिकेशन टोकन आपकी मेल आयरी के चला गया होगा इसके बाद यहां पर चलिक करना है और बटन को एड़ करना है प्रेश्ट करना में लाइट दे रहा हूं जो कि नोड एंजिए की डीवन बिन से कनेक्ट होगा स्विच पर क्लिक करना है और देखा जाना है दूसरे बटन का सेटप इस परकार करना है यहां से ब्लिंट एफ का सेटप पूरा हुआ इसके बाद अपने को कंप्टुटर स्क्रीन पर जाना है इसके बाद आपको कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और वहां पर अपना मेल अकाउंट ओपन करना है आप देखा हो कि ब्लिंट के वर से आपको एक मेल आया होगा उसी में आपका और अटेंटिकेशन टोपन है मेरा और अटेंटिकेशन टोपन यह रहा है इसे कॉपी कर लूँगा इससे में आडिनो आईडि में आपर प्रेश्ट कर दूँगा इसके बाद में नोडेंस यूओ को टेटा के बलके तुरू अपने सीप्यों से कनेक्ट कर दूँगा और फिर इस कोड को अपलोड कर दूँगा अपने कर दिय को अपने को आईडिना कर दो क dalla दिय वह यह रही बालाद इसे को अपने क endeavor एक बार कोड अपलोड हो जाने के बाद सबी जो कंपोनेंट से उन्हें डाग्राम के अनुसार कनेट कर लेंगे तब बाद से उन्हें ठाद से बाद से उन्हें आपता आपता है झाल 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 उसके बाद हम अपने बोड से एक बल्ब को कनेक्ट करके बता रहे हैं अब यह हमारे पोन के होट स्पोट से कनेक्ट हो जाएगा तो जैसे ही हम लैट के बटन को प्रेस करते हैं वैसे यह बल्ब भी जलता है इसकी रेंज बहुत जादा है इसे हम पूरे वर्ल्ड में कहीं से भी कंट्रोल कर सकते हैं झाल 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 झाल